I said कि हमारे को अगर हीलिंग किसी भी व्यक्ति को करनी है तो उसमें तीन मेजर चीजों पर हम बात करते हैं। A we talk about what are your challenges in life at the moment, what is your wish list and what are your goals. तो जब आप इनको डॉक्यूमेंट कर लेते हैं तो हम उस हिसाब से आपका हीलिंग शुरू करते हैं इन अ मैनर की एक प्रायोरिटी लिस्ट बनाते हैं। मैंने इतना बोला, उसके बाद he said कि मैं सर वो गैलप का भी वो ट्रेनर रहा हूँ एंड गैलप का एक पूरा स्ट्रक्चर होता है और उस स्ट्रक्चर में हमारे पूरे मैनेजमेंट टूल्स होते हैं एंड we have everything. तो मैंने एक सिंपल सी चीज बोली, मैंने कहा सर मेरे साथ में एक बड़ा डिफरेंट सा पार्ट है जो हमारा एक स्टैंडर्ड अगर हम प्रोटोकॉल डिफाइन करें, हम लोग सबसे पहले एक इंडिविजुअल का फिंगरप्रिंट एनालिसिस करते हैं, उसके फिंगरप्रिंट्स के बाद में हम एक रिपोर्ट बनाते हैं और उसमें उसकी स्ट्रेंथ और वीकनेसेस हाईलाइट करते हैं। जितनी भी वीकनेसेस हैं उसको थ्रू हीलिंग हम लोग अनकॉन्शियस डोमेन से कॉन्शियस डोमेन में डाल देते हैं सो that कि वो वीकनेसेस कम होना शुरू हो जाए। अब वो कुछ भी सही, that doesn't matter. हमारा काम सिर्फ इतना होता है कि पहले, अब क्योंकि ये आपके फिंगरप्रिंट से पता चल रहा है तो they are something which is seeded into you. तो जो वीकनेस जो है उसको सिर्फ एक पैरामीटर पे आइडेंटिफाई करना होता है कि क्या आपकी वीकनेस आपकी हिडन स्ट्रेंथ तो नहीं है। फॉर एग्जाम्पल गुलाब के साथ कांटे होते हैं, बट वो कांटे इसलिए होते हैं सो that कि अगर कोई जानवर गुलाब के फूलों को खाने की कोशिश करेगा तो वो कांटे उसकी जीभ में लगेंगे, तो वो उससे दूर हो जाएगा, तो वो प्लांट जो है वो प्रोटेक्टेड रहता है।
हम्म,
So at times I have seen कि वीकनेसेस जो हैं they are in terms of उनको अनबंडल करने के बाद ही वो पता चलता है कि वो एक्चुअली वीकनेस है या स्ट्रेंथ है।
hmm,
दूसरी चीज, एक हमारा स्ट्रक्चर है। अच्छा, वो गैलप के अंदर भी तीस बत्तीस चीजें हैं जो कि वो स्ट्रक्चर्ड वे में उसमें होती है। तो हमने कहा हमारा एक सक्सेस फॉर्मूला है जो हमारे को संस्कृत से पता चला है। तो हम उद्यम, साहस, धैर्यम, बुद्धि, शक्ति, पराक्रम, जहां ये छह होती हैं वहां पर हमेशा सफलता होती है, मतलब वहां पे देवता भी सहायता करने आ जाते हैं, ऐसा होता है।
हम्म,
उद्यम is entrepreneurship knowledge, साहस is risk calculation, धैर्यम is patience, बुद्धि is distinction to distinguish, Shakti is creativity and innovation, और पराक्रम is understanding of life cycle.
हम्म,
ठीक है, sum total of these six is going to make you successful.
हम्म,
ये एक बेसिक फंडामेंटल हो गया। अब जो क्रिएटिविटी एंड इनोवेशन जो है ये शक्ति की कैटेगरी में आती है। There are in totality twenty seven से थर्टी सिक्स तक स्ट्रेंथ्स का डिस्क्रिप्शन है।
हम्म,
डिपेंडिंग अपॉन आप किस लेवल पे काम कर रहे हैं वो स्ट्रेंथ उस लेवल पे, मतलब फॉर एग्जाम्पल आज हमारा स्टार्टअप है जो पाँच से दस करोड़ रुपए जनरेट कर रहा है। कल को वही स्टार्टअप जो है वो पाँच सौ करोड़ रुपए या हज़ार करोड़ करता है, फिर एक लाख करोड़ करता है, फिर दस लाख करोड़ कर रहा है। हर लेवल पर जैसे जैसे वो बढ़ता जा रहा है, हमारे अंदर की क्वालिटीज को भी चेंज होना होता है। और ये चीज़ हमें पता नहीं होती और ये हमारा जो फॉर्मल एजुकेशन सिस्टम है नहीं बताता। तो मैंने उनको ये बोला कि मैंने कहा गैलप या जो भी वेस्टर्न टूल्स हैं, एक तो वो हर पाँच से आठ साल के अंदर अपने आप को चेंज कर लेते हैं। जो ट्रेडिशनल सिस्टम है वो अपने आप को चेंज नहीं करता, that remain standard. तो पहला तो फ़र्क ये हो गया कि भाई ये वाला इंफॉर्मेशन जो है अगर हमने सही तरह से डिकोड करी है तो ये दो पाँच हज़ार साल पुराना मॉडल है and it had never been change by any any system of approach. दूसरी बात हमारे पास प्लस पॉइंट है। फॉर एग्जांपल मैंने नोटिस करा कि जो लोग हमसे हीलिंग ले रहे हैं उनको हमने डायग्नोज करा कि उनकी एंटरप्रेन्योरशिप स्किल्स ही मान लीजिए वीक है, though they are running a startup but उनकी एंटरप्रेन्योरशिप स्किल्स वीक है। तो हम वहाँ पर उनके भीतर लक्ष्मी विष्णु सूक्त या जो भी हमें कॉम्बिनेशन समझ में आते हैं हम उनसे उनकी हीलिंग करना शुरू कर देंगे। And through a psychometric test we can measure before and after the healing what is the difference being created in those individuals. फिर क्या होता है, आ, मतलब हमारी नॉलेज होना एक पार्ट हो गया, लेकिन हमारी नॉलेज एज एंटरप्रेन्योर किस तरीके से है। जॉब करना और entrepreneurship are absolutely two different worlds.
Absolutely.
मतलब वो आप मतलब मैंने दो दो हजार ग्यारह बारह में मैं वीडियोकॉन में डीजीएम था, तो मैं सोचता था कि ये दो लाख रुपए महीना मिलते हैं तो मेरी तो वर्थ ही दो लाख रुपए महीने से ज्यादा की है।
<laughs>
I never realise कि वो मेरा इंडस्ट्री कंट्रीब्यूशन की वजह से और वो इंडस्ट्री ग्रो कर रही थी उसकी वजह से था। तो then I realise what is my net worth and मेरी वैल्यू क्या है। मतलब आज की तारीख में मैंने एमबीए कर रखा है, इतने साल का एक्सपीरियंस है और वो इंडस्ट्री सेगमेंट सडनली डिफंक हो गया, तो मुझे दूसरी कंपनी जॉब देगी नहीं देगी, देगी तो कितने का देगी, और मैं अपना काम करूँगा तो क्या मैं कर पाऊँगा। इतने सारे क्वेश्चंस थे। फाइनली जब आज की तारीख में मुझे वो स्ट्रक्चर और वो सारा पार्ट समझ में आया तो मुझे लगता था कि एक हैंड होल्डिंग वाला व्यक्ति जरूर होना चाहिए जो आपके साथ सिर्फ डिस्कस करे, वो जजमेंटल नहीं होना चाहिए and he should put things in your front. तो वो जो श्रीधर जी थे, जब मैंने उनसे बात करी तो मैंने उनसे पूछा कि आप स्ट्रेंथ क्या मानते हैं। He said, अब वो स्ट्रेंथ जो है बड़ा कॉमन टर्म है, हम सब लोग यूज करते हैं। तो उन्होंने उसके बहुत सारे डिस्क्रिप्शन दिए and everything was very very structured. तो मैंने बोला कि मैंने कहा सर हम एक लाइन में मैं बोलने का एफर्ट करूँ, क्योंकि आप मेरे से सीनियर है तो मैं अपनी डोमेन में भले ही जो जानता हूँ बट जो आपका डोमेन है उसमें एक लाइन में समराइज करने का कोशिश करता हूँ। मैंने कहा strength is your best performed action.
आप जितनी बार भी उस एक्शन को रिपीट करते हो, उतनी बार आपको मज़ा आता है और आपकी एफिशिएंसी बढ़ती है, घटती नहीं है। Till the time you identify what all are your best performed actions वही आपकी स्ट्रेंथ का सिस्टम हो गया। इंडस्ट्री की नीड के हिसाब से कौन कौन सी स्ट्रेंथ होनी चाहिए और कौन सी आपके अंदर है, जो नहीं है उसे डेवलप करना पड़ेगा, जो है उसको पॉलिश करना पड़ेगा। Because हो सकता है जॉब में रह के आपकी वो जो निश है वो बाहर नहीं आई हो। तो he was so happy तो हमने पहला पार्ट ये डिस्कस करा कि क्यों ना हम चीज़ों को कोलैबोरेटिव मॉडल के तौर पे डिज़ाइन करें सो that कि हम हाईलाइट करें, ये मेरा ट्रेडिशनल विजडम है, ये मेरा मॉडर्न साइंटिफिक सिस्टम है, इससे हमें ऑप्शन ए मिलता है, इससे ऑप्शन बी मिलता है। अब ए में डेविएशन हो सकता है because वो कॉन्स्टेंटली चेंज होता है, बी इज़ फिक्स्ड. तो अगर मैं ए और बी जोड़ देता हूँ तो the person will never get too deviated from the original system. And there lies the challenge because हम कुछ भी आज फॉलो करते हैं, जैसे जैसे एक इंटरनेशनल सिस्टम चलता है हाँ, आज से पंद्रह साल पहले हम में से किसी ने भी ये नहीं सोचा होगा, रादर और दस बारह साल ले लेते हैं, किसी ने भी नहीं सोचा होगा कि कोई यूट्यूबर भी एक करियर प्रोफेशन हो सकता है, और वो भी ऐसा कि लाखों करोड़ों रुपए मिल रहे हैं। तो something always comes in a very surprise kind of a package और हमें वो पता ही नहीं चलता, वो आता है और एक फैड की तरह से चला जाता है। uh, मैं जब जॉब करता था उन दिनों कॉल सेंटर का नया नया ट्रेंड आया था, तो रात भर वो कॉल सेंटर चलते रहते, रात भर वो बिल्डिंग के बाहर वो पान वाले की दुकान और वो सारा कुछ था, वहाँ पे लड़के लड़कियाँ सिगरेट पीते रहते थे। हम कहते थे कौन सी दुनिया है, हमने तो कभी देखी नहीं ये वाली चीज। So so all that was a new and a different change for us. So what I realized, and उसमें सरप्राइजिंगली मेरे फैमिली के कुछ लोग थे तो जिनको मैंने बाद में देखा उन्होंने आपस में शादियाँ कर ली, शादियाँ करने के बाद में उनको लाइफ में इतना एक डिफिकल्ट फेज आया, हस्बैंड की डे शिफ्ट थी, वाइफ की नाइट शिफ्ट थी या वाइस वर्सा, तो पता चला सब लोग साथ साथ रहते हुए भी जो है मतलब वो सैटरडे संडे तक जो है वो इम्पैक्ट हो जाते थे उनके। तो life was very difficult and हम अपने आसपास की चॉइसेस से ही सीखते भी और उसको चूज करते हैं। तो मैंने कहा एक थर्ड पार्टी तो जरूरी है which should act as a bridge कि भाई कभी भी कोई दिक्कत है आपके पास वो ब्रिज वो सॉल्यूशन होना चाहिए।